जेके ट्वेंटी फोर से जुड़ चुके हैं आप और मैं हूं आपके साथ शिल्पा शर्मा। जम्मू कश्मीर में इस समय ट्रक ड्राइवर्स काम छोड़ हड़ताल पर हैं, यानी कि जिस तरीके से 48 घंटे की हड़ताल दी गई थी, यानी कि ये बताया गया था कि अगले 48 घंटे तक जो है वो ट्रक ड्राइवर्स हड़ताल पर होंगे, यानी कि काम छोड़ हड़ताल पर होंगे। 48 घंटे से बिल्कुल ही कम समय रह चुका है, लेकिन अभी तक सरकार के द्वारा कोई भी फैसला जो है वो सामने नहीं आया है। तो कई बड़े सवाल है, क्योंकि जिस तरीके से आपको हमने तस्वीरें भी दिखाई थी और ये भी दिखा बताया था कि यानी कि प्रेस वार्ता की गई थी Jammu Kashmir truck operators welfare union के द्वारा, और उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि कल जो यानी कि पांच तारीख है और पांच तारीख काफी ज्यादा महत्वपूर्ण रहने वाली है, क्योंकि कल जो है वो प्रदर्शन भी किया जाएगा और साथ ही साथ अगर सरकार के द्वारा कोई भी फैसला जो है वो नहीं सुनाया जाता है, फैसला सामने नहीं आता है, तो आपको बता दें कि उनका यह साफ तौर पर कहना था कि टैंकर्स जो है यानी कि टैंकर एसोसिएशन और साथ ही साथ पैसेंजर एसोसिएशन भी जो है वो इस स्ट्राइक पर बैठेंगे, उनका साथ देंगे। तो कई बड़े सवाल हैं कि क्या कल जो है अगर कुछ समय के बाद जो है सरकार के द्वारा कोई भी फैसला सामने नहीं आता है तो क्या कल जो है वो टैंकर एसोसिएशन भी स्ट्राइक पर होंगे, क्या पैसेंजर एसोसिएशन भी स्ट्राइक पर होंगी, क्या ट्रक ड्राइवर्स का जो है वो साथ दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा? ये कई बड़े सवाल हैं और इसी सवालों के साथ हमारे साथ इस समय जो है वो हिलाल मलिक, जो कि Jammu Kashmir truck operators welfare union के प्रेसिडेंट हैं, वो हमारे साथ जुड़ चुके हैं, उनसे बातचीत करेंगे। लेकिन आपको बता दें कि जिस तरीके से 48 घंटे का समय दिया गया था और अब कुछ ही समय रह चुका है, तो बातचीत करते हैं। हिलाल मलिक जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
हाँ जी, आपका भी
जी, बताइएगा, जिस तरीके से आपने कहा था 48 घंटे तक आपने समय दिया था और कल पांच तारीख है, पांच तारीख काफी ज्यादा महत्वपूर्ण रहने वाली है, तो सर बताएं कि किस तरीके से कल की रणनीति तैयार की गई है, क्या कुछ आगे की रणनीति रहने वाली है?
हाँ जी, जैसा आपको भी पता है कि हमारी कल जम्मू में प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी कल दोपहर दो बजे के करीब, तो उस पर हमने बाज़ाब्ता तौर पर अड़तालीस घंटे का जो है स्ट्राइक के लिए बोला था, अपनी गाड़ियां घर में पार्क करने के लिए बोला था। तो हमने ये भी कहा था कि अगर सरकार की तरफ से हमें कॉन्फिडेंस में नहीं लिया जाता है या हमें हमसे संपर्क नहीं बनाया जाता है तो हम इस हड़ताल को आगे कंटिन्यू करेंगे, जिसमें हमें बाकी जो एसोसिएशन है यहाँ की, उनके जो जो उनके प्रेसिडेंट्स हैं उनका पूरा सपोर्ट है। तो मैं आज दिन में जो हमारी तरफ से बाकी जो एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्शन है उनके साथ बातचीत हुई है और आज हमारी एक श्रीनगर में भी पैसेंजर एसोसिएशन के साथ मिल बैठ के एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। उसके बाद होम मिनिस्ट्री के जो यहाँ पर जो लोग हैं उनके साथ हमारी बात हुई है और उनकी तरफ से कुछ पॉजिटिव साइंस हमें मिल गए हैं। रहा सवाल हमारी स्ट्राइक का, अभी कल दोपहर दो बजे तक हमारी स्ट्राइक है, हमारी गाड़ियां बिल्कुल पार्क है। तो कल दोपहर दो बजे एक बार फिर हम प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, उसमें हमारे सारे जो जो हमारे डिस्ट्रिक्ट रिप्रेजेंटेटिव्स है उन सबको ऑन बोर्ड लेने के बाद ही आगे का जो हमारा फैसला है वो हम एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से आप सारे लोगों तक पहुंचाएंगे।
यानी कि कल जो है वो स्ट्राइक और कॉल ऑफ कर दी जाएगी?
अभी उसके बारे में कॉल ऑफ होने का अभी कोई डिसीजन नहीं लिया गया है। कल जो भी हमारे मेंबर्स की तरफ से जो राय आएगी, उसी हिसाब से हम कल सारी जानकारी प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से अपने लोगों तक पहुंचाएंगे।
आपने कहा कि एक पॉजिटिव साइन जो है वो आपको मिला है, तो क्या लगता है कि जो आपका था कि ड्राइवर्स को कॉन्फिडेंस में लिया जाए, सरकार की तरह द्वारा जो है एक रिटन या वर्बली जो है वो बताया जाए, तो क्या उस प्रकार का आपको देखने को मिल रहा है?
देखिए, अभी मैं बताना चाहूंगा, अभी भी कोई फॉर्मल डॉक्यूमेंट इशू नहीं किया गया है, जिससे हम लोगों को ये कॉन्फिडेंस हो जाता कि सरकार वाकई इस कानून को लागू नहीं करेगी। लेकिन हमारे पास और बहुत सारे रास्ते हैं। अभी फिलहाल कल हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी, सारे मेंबर्स जो हमारे डिस्ट्रिक्ट मेंबर्स हैं उनको ऑन बोर्ड लेने के बाद हम प्रेस कॉन्फ्रेंस प्रेस कॉन्फ्रेंस में सारी जानकारी देंगे। लेकिन आगे भी हमारे बहुत सारे रास्ते हैं। अभी सरकार ने जिस तरह से जो सरकार होम सेक्रेटरी है हमारे, उन्होंने जो एक वीडियो मंजर आम पे आई थी, उसमें बताया है कि सरकार इस कानून को लागू नहीं करेगी। तो अभी जो मैक्सिमम एसोसिएशन है वो अभी शक शुबहात में है कि क्या वाकई इस कानून को जो है इम्प्लीमेंट नहीं किया जाएगा। लेकिन सारी एसोसिएशन ने, आपने भी अगर देखा होगा, जितनी भी एसोसिएशन रिप्रेजेंटेटिव्स है, उन्होंने बिल्कुल साफ कर दिया है कि अगर सरकार ने वादा खिलाफी की, उस वक्त जो रद्द अमल होगा वो बहुत ऊंची लेवल पे होगा और उस वक्त अगर कहीं से भी फिर लोगों को सफर होना पड़ेगा, हमें पूरी तरीके से अगर फिर ऑल इंडिया स्ट्राइक बुलानी पड़ेगी, तो उसकी जिम्मेदार उस वक्त सरकार होगी।
जी, तो यानी कि कल जो है वो प्रेस वार्ता की जाएगी और प्रेस वार्ता के दौरान ये बताया जाएगा कि आगे की रणनीति क्या कुछ रहेगी।
जी बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। कल हम 1 या 2 बजे दोपहर के टाइम प्रेस वार्ता करेंगे और उसमें हम अपने जो भी हमारे आगे आने वाले शेड्यूल है या फिर जो भी अभी तक हमें रिस्पॉन्ड मिला है उसके बारे में सारे लोगों को आगाह किया जाएगा।
बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए। आपको बता दें कि कल जो है वो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला है और महत्वपूर्ण इस प्रकार से रहेगा कि क्या कल जो है जिस तरीके से हिलाल मलिक ने ये कहा कि उन्हें पॉजिटिव साइन मिला है, तो कहीं ना कहीं ये भी देखने को मिल रहा है कि जिस तरीके से अजय भल्ला ने अश्योर किया था, उन्हें यूनियन होम सेक्रेटरी अजय भल्ला ने अश्योर किया था कि ट्रांसपोर्टर्स जो है वो अपने काम की तरफ रुख करे, अपना काम जो है वो रिज्यूम करे। बीते समय की बात कर रहे हैं हम, ये भी कहा गया था कि आने वाले समय में बैठक होगी और बैठक के दौरान जो है वो पक्ष रखा जाएगा। तो कहीं ना कहीं हिलाल मलिक का ये भी कहना है कि पॉजिटिव साइन भी मिल रहा है, लेकिन अभी तक कोई भी सरकार के द्वारा जो है कोई भी फॉर्मल लेटर जो है, ऑफिशियल लेटर जो है वो जारी नहीं किया गया है। तो कल काफी ज्यादा अहम रहने वाला है और अहम ये रहेगा कि क्या कल जो है वो स्ट्राइक कंटिन्यू रहेगी या नहीं रहेगी, वो प्रेस वार्ता के दौरान जो है वो देखने को मिलेगा, क्योंकि ट्रक ड्राइवर्स इस समय काफ़ी ज़्यादा परेशान है। ट्रक ड्राइवर जो है वो इस समय काफ़ी ज़्यादा डरा हुआ है और डरा हुआ होने का कारण ये है, परेशान होने का कारण ये है कि जो प्रावधान लाया गया है उस प्रावधान को जो है यानी कि ड्राइवर मानने को तैयार नहीं है, जहां पे 7 लाख का जुर्माना रखा गया है और साथ ही साथ 10 साल की जो है वो सज़ा रखी गई है। तो अब आने वाले समय में यानी कि कल देखने को मिलेगा कि क्या जो है वो Oil Tankers की भी इनके साथ मिलकर जो है वो स्ट्राइक कंटिन्यू होती है या फिर इस स्ट्राइक को जो है वो कॉल ऑफ कर दिया जाता है, क्योंकि 48 घंटे बीत चुके हैं, 48 घंटे में से कुछ समय ही रह चुके हैं और इन कुछ समय में भी अभी तक किसी प्रकार का सरकार के द्वारा कोई भी रिजल्ट जो है यानी कि कोई भी फॉर्मल लेटर की बात करें, ऐसा कोई भी यानी कि कॉन्फिडेंस में ड्राइवर्स को नहीं लिया गया है। लेकिन साफ तौर पर हिलाल मलिक का ये कहना है कि इनकी बातचीत हुई है, एसोसिएशन से बातचीत हुई है, तो कल देखने को मिलेगा कि क्या कल प्रदर्शन होता है या नहीं होता है, क्या कल स्ट्राइक को कॉल ऑफ किया जाता है या फिर ट्रक ड्राइवर्स के साथ जो है वो oil tank oil tanker passenger oil tanker association और साथ ही साथ पैसेंजर एसोसिएशन भी मिलकर जो है वो स्ट्राइक आगे जो है वो कंटिन्यू करते हैं या नहीं करते हैं। अगर ऐसा होता है यानी कि Oil Tanker एसोसिएशन जो है वो स्ट्राइक जारी रखते हैं, स्ट्राइक को जो है वो कंटिन्यू करते हैं, क्योंकि अभी जो है उन्होंने कॉल ऑफ कर दिया गया है और इस समय हड़ताल जो है वो सिर्फ ट्रक ड्राइवर्स की देखने को मिल रही है। तो अगर कल जो है वो Oil Tankers के द्वारा जो है वो स्ट्राइक दी जाती है तो कहीं ना कहीं परेशानी भी आम जनता को देखनी पड़ सकती है। तो ये कल के समय अब देखने को मिलेगा, कल जो है वो काफी ज्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला है कि कल आखिरकार क्या होगा, क्या स्ट्राइक को कंटिन्यू किया जाएगा या फिर कॉल ऑफ की जाएगी, क्योंकि ट्रक ड्राइवर्स इस समय जो है वो काफी ज्यादा परेशान है, सहमा हुआ है और अब आने वाले समय में देखने को मिलेगा कि आखिरकार क्या कुछ रणनीति तैयार की जाती है, आखिरकार क्या कुछ जो है वो ट्रक ड्राइवर्स के लिए जो है जिस तरीके से प्रावधान की बात कर रही हैं तो ये प्रावधान जब से लाया गया है तब से ट्रक ड्राइवर काफी ज्यादा डरा हुआ है। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन पर अपनी राय भी जरूर रखिएगा। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, बने रहिए JK24 के साथ। नमस्कार।